आजकल मुझे ये सोचकर बड़ा जीव सा लग रहा है क्या सच में हमारी सरकार इतनी कमजोर हो गई कि हमें अब म्याय मांगने के लिए सडकों पर उतरना पढ़ा है मैं अपनी इस बात को कुछ छोटे से सब्दों में कहना चाहूँगा हर बलात कारी को खुद पर अभी मान होगा अगर देश में हिंदू और मुसल्मान होगा महलाओं का फिर कहां सम्मान होगा अगर देश में हिंदू और मुसल्मान होगा बलात कारियों को सरम नहीं क्योंकि उनका कोई धर्म नहीं हर घंटे एक नया कांड होगा अगर देश में हिंदू और मुस्मान होगा फिर चली जाएगी लोगों की नजर एक और नए मुद्दे पर समस्याओं का कहा समादान होगा अगर देश में हिंदू और मुस्मान होगा भारत बंध होगा बसों में आग लगेगी तुकाने लुटेंगी हर नेता एक दूसरे पर उन्य उखाएगा क्या घंटा समादान होगा अगर देश में हिंदू और मुसल्मान होगा हम पर ही शुरू होती है आकर हम पर ही खतम हो जाती है हर बार इन घटनाओं का सिकार आदमी आम होगा अगर देश में हिंदू और मुसल्मान होगा हर बलत कारी को खुद पर अभी मान होगा अगर देश में हिंदू और मुसल्मान होगा हमें अपने देश को बचाने के लिए बस इतना करना है हिंदू मुस्लिम बनने से पहले इंसान बनना है जे हैं, जे वारत